नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC VDO 2018 में। डीबी के लिए रिजल्ट जल्द देखने को मिलेगा। आप सभी का इंतज़ार जल्द समाप्त होने वाला है। आप सभी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं अपने रिजल्ट को लेकर के। यही नहीं, डीबी के लिए रिजल्ट देखने के बाद आप सभी को डीबी की डेट भी जल्द देखने को मिल सकता है। आचार संहिता में भी डीबी करवाई जा सकती है। इसी के साथ एक रिजल्ट और देखने को मिल सकता है इसी महीने, जिसके शत प्रतिशत आने की उम्मीद है और ये रिजल्ट होगा मंडी परिषद भर्ती में। फाइनल रिजल्ट आना है इस भर्ती में भी। इसके अलावा जेई 2018 और एएसओ भर्ती में भी फाइनल रिजल्ट आना है। लेकिन आप लोग जानते हैं कि जहां पर एक तरफ सेकंड लिस्ट के लिए नोटिस का इंतजार किया जा रहा है, कंबाइंड टेक्निकल में आप सभी जानते हैं पुरानी भर्ती होने की वजह से कुछ विभागों में रिक्त पदों की संख्या को लेकर के दिक्कतें आ रही हैं, जिस वजह से कंबाइंड टेक्निकल के रिजल्ट में भी देरी हो रही है। फिलहाल में ये दोनों परिणाम आप सभी को इसी महीने देखने को मिल जाएंगे, शत प्रतिशत उम्मीद है। अब इसमें और डिले नहीं होना चाहिए। जिसमें सबसे पहले वीडियो 2018 भर्ती का रिजल्ट आने वाले सप्ताह में देखने को मिल जाना चाहिए और उसी के बाद फिर मंडी परिषद भर्ती का भी रिजल्ट आप सभी को देखने को मिल जाना चाहिए। इसके आगे बात करेंगे मुख्य सेविका भर्ती में आंगनवाड़ी सुपरवाइजर के लिए डीबी के लिए रिजल्ट आना है, संशोधित आंसर की आ चुकी है और फिलहाल में आप सभी जानते हैं कि अभी 13 फरवरी को सुनवाई के लिए डेट लगी थी, लेकिन सुनवाई हो नहीं पाई है और फिर से एक लंबी डेट लगा दी गई है। जब भी कोई केस अगर आप देखेंगे शासन के खिलाफ या फिर आयोग के खिलाफ होता है, रिस्पोंडेंट अगर ये होते हैं तो वहाँ पर उनके अधिवक्ता भी उपस्थित होते हैं, लेकिन सुनवाई कराने के लिए पैरवी करनी होती है और जब तक सुनवाई न कराई जाए या सुनवाई कराने के लिए जब तक पहले से तैयारियां न हो तो सुनवाई हो नहीं पाती, भले ही डेट लग जाए। केस मेंशन्ड केस होते हैं, चाहे थोड़ा नीचे भी मामला होता है एडिशनल में, लेकिन अगर सुनवाई करवानी होती है सुनवाई हो जाती है। और जो भी प्रकरण है इस भर्ती में, जो भी प्रकरण है कुछ सीटों को लेकर के बहुत पहले सुनवाई होकर के मैटर फाइनल हो जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर लगातार देरी हो रही है और मिड मार्च के आसपास आचार संहिता लग जाएगी। 15 मार्च के आसपास, 2-3 दिन आगे पीछे थोड़ा सा मान करके चलेंगे आप, तो आचार संहिता लग जाएगी। उसके बाद फिर रिजल्ट की उम्मीद हम लोग नहीं कर पाएंगे। उस समय रिजल्ट तभी आ पा-, आ पाता है जब यहाँ पर शासन की इच्छा हो, आयोग चाहे तो चुनाव आयोग से अनुमति लेकर के भी डीबी के लिए रिजल्ट दिया जा सकता है, कोई समस्या नहीं होती। लेकिन अगर वो देना चाहें तो सबसे पहले यहाँ पर कोर्ट वाला मैटर ही फाइनल हो जाए और डीबी के लिए रिजल्ट तो दिया जा सकता है, लेकिन फ़िलहाल में इस महीने की कोई उम्मीद नहीं है। इस महीने में फरवरी में कोई भी उम्मीद नहीं है आपके रिजल्ट को लेकर के। नेक्स्ट मंथ में भी चीज़ें स्पष्ट नहीं हो पा रही हैं। जहाँ तक जो भी जानकारी है आप सभी भी चीज़ें थोड़ा सा देख रहे होंगे कि जब तक कोर्ट वाला मैटर फाइनल नहीं होता है तब तक डीबी के लिए भी रिजल्ट शायद देखने को मिले।
डीबी के लिए रिजल्ट कोई फाइनल रिजल्ट नहीं होगा, ये सिर्फ और सिर्फ नेक्स्ट स्टेज के लिए जो अभ्यर्थी क्वालिफाइड होंगे तो उनको लेकर के एक रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। नोटिस आएगी, कट ऑफ आएगी डीबी के लिए, तो ये रिजल्ट दिया दिया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर आयोग चाहें तो। बाकी लखनऊ व आसपास के जो भी अभ्यर्थी हों, आप लोग बीच में कभी भी आप जा करके एक बार सचिव सर से आप निवेदन करके देख लीजिए, रिक्वेस्ट कर लीजिए, तो हो सकता है कि आपका रिजल्ट नेक्स्ट मंथ में आचार संहिता से पहले पहले देखने को मिल सकता है। इसके आगे बात करेंगे लेखपाल भर्ती में। लेखपाल भर्ती में नवचयनित अभ्यर्थियों को 23 फरवरी को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होना है, मेगा शो होना है वाराणसी में। आप लोग जानते हैं कि प्रधानमंत्री जी भी उपस्थित रहेंगे। एक मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था, इसको लेकर के आप सभी पूछ रहे थे, तो ये जो मामला था क्लेरिफिकेशन को लेकर के ये केस लगा हुआ था जिसमें सुनवाई हुई है और यहाँ पर अभी आयोग को समय दिया गया है फोर वीक्स का, माफ़ी चाहेंगे टू वीक्स का, पंद्रह दिन का मान लीजिए आप, यहाँ पर पंद्रह दिन का समय दिया गया है आयोग के अधिवक्ता महोदय को। और फिलहाल में एक टेंटेटिवली डेट लगी है उन्नीस मार्च की, तो जो भी होगा आगे सुनवाई होगी, लेकिन फिलहाल में आप सभी के लिए नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होने जा रहा है, इसमें कोई भी समस्या नहीं है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। और जो भी यहाँ पर ड्रेस कोड आप सभी के लिए बताए गए हैं, मेल के लिए अलग और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, नवचयनित साथियों के लिए अलग। और जो भी संबंधित डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने होते हैं आईडी कार्ड सहित, तो वो आप लेकर के उपस्थित हों समय से। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। धीरे धीरे अलाटमेंट का कार्य भी लगभग पूर्ण हो चुका है। तो ये कुल मिलाकर के महत्वपूर्ण अपडेट थी इस वीडियो के माध्यम से। शेष आगे की जो भी जानकारी मिलेगी, जो भी ऑथेंटिक अपडेट मिलेगी, समय समय पर आप सभी को उसकी जानकारी देते रहेंगे। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर कर दिया करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।